स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के अंतर्गत Zamana aur Fel इन दोनों टॉपिक को समझने वाले हैं एकदम कम्प्लीटली डीपली, और हर एक टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है ये भी साथ में आप लोगों को बताते चलूँगी। Zamana जिसको इंग्लिश में कहा जाता है टेंस और हिंदी में कहते हैं काल, Fel जिसको इंग्लिश में कहते हैं वर्ब और हिंदी में कहा जाता है क्रिया। ये दोनों टॉपिक क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ढेर सारे क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं। तो इसी वजह से आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए। जैसा कि मैं आप लोगों से बार बार कहती हूँ कि कंप्लीट देखना है ताकि किसी भी तरह का कोई भी डाउट आप लोगों के माइंड में न रहे, ठीक है ना। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के अलावा अगर किसी आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इन दोनों टॉपिक से हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग कर दीजिए फटाफट वीडियो को लाइक, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start. समझते हैं हम लोग सबसे पहले Zamana को। जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बताई कि Zamana को इंग्लिश में कहा जाता है टेंस और हिंदी में कहते हैं काल। किसे कहते हैं Zamana? Zamana का मतलब समझिएगा समय, यानी कि वक्त। वक्त समय को ही क्या कहते हैं हम लोग? Zamana. इंग्लिश में टेंस और हिंदी में काल। जिस तरह इंग्लिश में इंग्लिश में टेंस के तीन प्रकार होते हैं, तीन टाइप होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। हिंदी में काल के तीन प्रकार होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। उसी तरीके से Zamana यानी कि उर्दू में Zamana के भी तीन टाइप होते हैं। हिंदी और इंग्लिश के हिसाब से देखा जाए तो उर्दू में भी जो है ना Zamana के तीन टाइप होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल। माजी को इंग्लिश में कहा जाता है पास्ट टेंस और हिंदी में कहते हैं भूतकाल। क्या कहते हैं? भूतकाल। और उसी तरीके से हाल को, ज़माने हाल को इंग्लिश में कहा जाता है प्रेजेंट टेंस और हिंदी में कहा जाता है वर्तमान काल। ठीक है, वर्तमान काल, यहाँ पर ज़माना हाल है। और तीसरा टाइप है Zamana का, ज़माना मुस्तकबिल। इसको इंग्लिश में कहा जाता है फ्यूचर टेंस और हिंदी में कहते हैं भविष्य काल। ठीक है, अब ये क्या है Fel माजी, Fel हाल और Fel मुस्तकबिल, आप लोग को समझ में आ ही गया होगा क्योंकि इंग्लिश में जानते हैं, हिंदी में भी जानते हैं। फिर भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, Zamana माजी उस समय को कहते हैं जो समय बीत चुका हो, यानी कि बीते हुए वक्त को, बीते हुए समय को हम लोग कहते हैं Zamana माजी। ठीक है ना। और उसके बाद से Zamana हाल, जो समय अभी चल रहा है, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ ना, यानी कि अभी के समय में आप लोग को पढ़ा रही हूँ, तो अभी ये जो समय चल रहा है, वर्तमान समय को, अभी जो ये वक्त चल रहा है, इसको कहेंगे Zamana हाल। और जो वक्त आने वाला हो, यानी कि आने वाले समय को हम लोग कहते हैं Zamana मुस्तकबिल। तो ये Zamana के तीन टाइप हो गए, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब Fel को समझते हैं। Fel जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? वर्ब, हिंदी में कहते हैं क्रिया।
यानी कि काम को ही क्या कहते हैं हम लोग, Fel. Zamana के तीन टाइप होते हैं, इसी हिसाब से Fel के भी तीन टाइप, यानी कि हम काम को इन्हीं तीनों समय में कर सकते हैं, ठीक है। एक तो हम लोग बीते हुए समय में काम किए होंगे और एक अभी वो जो वक्त चल रहा है यानी कि हाल में अभी हम लोग कोई काम कर रहे होंगे, और एक काम ऐसा होगा जो हम लोग आने वाले समय में करेंगे। यानी कि Zamana के हिसाब से Fel यानी कि काम को भी तीन भागों में बांटा गया है। Fel का मतलब क्या, क्रिया, वर्ब, यानी कि काम करने को क्या कहते हैं, Fel कहते हैं। अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ तो पढ़ाना क्या है, Fel है। बोलना, लिखना, हंसना, बैठना, उठना, दौड़ना, ठीक है, तो ये सारा क्या कहलाएगा, Fel कहलाएगा। और Fel के लास्ट में अक्सर ना होता है, जैसे कि हंसना, उठना, बैठना, खेलना, कूदना, लास्ट में ना ना ना, ठीक है। तो Zamana के हिसाब से Fel के तीन टाइप, पहला है Fel माजी, दूसरा है Fel हाल, तीसरा है Fel मुस्तकबिल। Fel माजी किसे कहते हैं, उस तरह के Fel को कहते हैं। देखिए माजी लगा हुआ है ना, माजी का मतलब क्या होता है, पास्ट टेंस, यानी कि वैसा Fel, वैसा काम जो माजी में यानी कि गुजरे हुए समय में, पास्ट में किया जा चुका हो, उस तरह के काम को कहते हैं Fel माजी, ठीक है। जैसे कि मैं जाती थी, मैं पढ़ाती थी, मैं बोलती थी, मैं हंसती थी, मैं गाती थी, या फिर मैं गा रही थी, मैं गा चुकी थी, ठीक है। तो ये सभी एग्जाम्पल किस चीज़ के हैं, Fel माजी के, क्योंकि इससे पता चल रहा है कि जो काम हुआ था, जो काम हुआ है वो गुजरे हुए समय में हो चुका है। मैं जाती थी यानी कि गुजरे हुए वक्त में जाती थी, बीते हुए समय में जाती थी, ठीक है, पास्ट टाइम में मैं जाती थी, ठीक है। मैं गाती थी, मैं बोलती थी, मैं हंसती थी, यानी कि ये काम हो चुका है बीते हुए समय में। तो जो काम हो चुका हो पास्ट टाइम में, उस तरह के काम को, उस तरह के Fel को कहते हैं Fel माजी। और उसी तरीके से है Fel हाल। देखिए क्या लगा हुआ है, हाल, यानी कि वैसा Fel, वैसा काम जो अभी हाल में यानी कि प्रेजेंट टाइम में चल रहा हो, ठीक है, उस तरह के काम को कहते हैं Fel हाल। जैसे कि मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, तो ये काम अभी हो रहा है प्रेजेंट टाइम में, तो इस काम को क्या कहेंगे, Fel हाल कहेंगे। अभी मैं बोल रही हूँ तो ये जो काम हो रहा है इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, Fel हाल कहेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एग्जांपल मैं लिख दी हूँ, मैं जाती हूँ, ठीक है, मैं खाती हूँ, यानी कि अभी ये प्रेजेंट टाइम में काम होता है, मैं जाती हूँ, मैं खाती हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, ठीक है। और उसी तरीके से Fel मुस्तकबिल, नाम ही में क्या है, मुस्तकबिल, यानी कि फ्यूचर, जो काम आने वाले समय में फ्यूचर में किया जाएगा, उस तरह के Fel यानी कि उस तरह के काम को क्या कहते हैं हम लोग, Fel मुस्तकबिल कहते हैं। जैसे कि मैं जाऊंगी, यानी कि आने वाले समय में ये काम होगा, तो इसको क्या कहेंगे, Fel मुस्तकबिल। तो Fel माजी, Fel हाल, Fel मुस्तकबिल समझ में आ गया होगा। मैं जाती थी हो गया Fel माजी, मैं जाती हूँ ये हो गया Fel हाल, और मैं जाऊँगी ये हो जाएगा Fel मुस्तकबिल। मैं पढ़ाती थी हो जाएगा Fel माजी, मैं पढ़ाती हूँ यानी कि ये काम होता है, यानी कि ये हो जाएगा Fel हाल और मैं पढ़ाऊँगी, ये हो जाएगा Fel मुस्तकबिल। मैं पढ़ाती थी, मैं पढ़ाती हूँ और पढ़ाऊँगी, ठीक है। ये तीनों एग्जाम्पल हो गया Fel माजी, हाल और मुस्तकबिल का, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। कमेंट बॉक्स में एक बार लिख कर बता दीजिएगा। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अब किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं आप सभी लोग, फटाफट लाइक कर दें। और इस बात पर शेयर तो बनता है, जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। थोड़ा सा आपकी भी तो जिम्मेदारी बनती है। यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है। हम हम लोग आप सभी लोगों के लिए जी, जी जान लगा कर मेहनत करते हैं, तो फिर आप लोगों की भी एक छोटी सी जिम्मेदारी बनती है। आप एक छोटा सा काम तो ज़रूर कर सकते हैं कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारा मेहनत जो है ना वो साकार हो, ठीक है। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये Zamana के लिहाज से Fel की तीनों टाइप हो गए। अब Fel के और भी टाइप होते हैं, यानी कि Fel क्रिया के और भी प्रकार होते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। देखिए सबसे पहला है Fel मज़ारे। Fel मज़ारे उस तरह के Fel को कहते हैं जिस काम का होना मौजूदा और आइंदा ज़माने में मालूम हो। जैसे कि मौजूदा और आइंदा मतलब कि अभी मौजूदा और आइंदा यानी कि आने वाले समय में मालूम हो। जैसे कि महमूद आए, पता नहीं ना चल रहा है कि अभी आए कि बाद में आए, ठीक है। हामिद जाए, पता नहीं ना चल रहा है कि अभी जाए कि बाद में जाए, ठीक है। तो इस तरह के Fel को जिससे पता चले कि ये जो Fel है वो मौजूदा या फिर आइंदा, मतलब कंफ्यूज हो जाए आप, ठीक है। मौजूदा जिस Fel का होना मौजूदा और आइंदा ज़माने में होना पता चले, उस तरह के Fel को कहते हैं Fel मज़ारे, ठीक है। अगला टाइप है Fel अमर। जिस Fel, जिस काम को करने का हुक्म दिया जाए, अमर का मतलब समझिएगा हुक्म, ऑर्डर। जिस काम को करने का ऑर्डर दिया जाए उस तरह के काम को, उस तरह के Fel को कहते हैं Fel अमर। जैसे कि तुम इधर आओ, ठीक है, एक गिलास पानी लाओ, मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ तो ज़रा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑर्डर दिया जा रहा है, हुक्म दिया जा रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, Fel अमर कहेंगे, ठीक है। उसी तरीके से है एक Fel नहीं, जिस काम को करने ना करने का ऑर्डर दिया जाए, यानी कि काम को नहीं करने का हुक्म दिया जाए ना, तो उस तरह के काम को कहते हैं हम लोग Fel नहीं। जैसे कि तुम मत जाओ, तुम मत बोलो, तुम मत खाओ, ठीक है। तो यहाँ पर ऑर्डर दिया जा रहा है काम को नहीं करने का, तो जिस काम को नहीं करने का ऑर्डर दिया जाए उस तरह के काम को Fel नहीं। और एक होता है Fel मनफी। देखिए थोड़ा सा का अंतर है इसमें। Fel मनफी उस तरह के काम को कहते हैं जिससे सिर्फ जाहिर हो कि वो काम हुआ नहीं है। जैसे कि मुंतज़िर खाना नहीं खाया, सिर्फ पता चल जा रहा है कि ये काम नहीं हुआ है, मुंतज़िर ने खाना नहीं खाया यानी कि काम नहीं हुआ है, मुंतज़िर पढ़ने नहीं गया, हामिद जो है ना सोने नहीं गया, ठीक है।
हामिद जो है ना वो बाज़ार से सब्जी लाने नहीं गया, यानी कि काम नहीं हुआ, जिससे सिर्फ पता चले कि हाँ काम नहीं हुआ है, तो उस तरह के फ़ेल को, उस तरह के काम को कहेंगे फ़ेल मनफी। और जिस काम को नहीं करने का ऑर्डर दिया जाए, हुक्म दिया जाए कि तुम ये मत करो, उस तरह के काम को कहेंगे फ़ेल नहीं। I hope आप लोगों को इन दोनों में अंतर समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला टाइप है फ़ेल का, फ़ेल मुफरद। किसे कहते हैं? उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिसमें सिर्फ एक लफ्ज़ हो, जैसे कि जाना एक लफ्ज़ है, आना एक लफ्ज़ है, खाना एक लफ्ज़ है, यानी कि एक शब्द है, लिखना, पढ़ना, हंसना, दौड़ना, भागना, इसमें एक शब्द है, तो इस तरह के फ़ेल को कहेंगे फ़ेल मुफरद। लेकिन जिस फ़ेल में एक से ज़्यादा शब्द हो, जैसे कि दो हो या फिर तीन हो, तो उस तरह के फ़ेल को कहेंगे फ़ेल मुरक्कब। जैसे कि चोरी करना, इसमें दो दो शब्द है, दो लफ्ज़ है, पहला है चोरी और दूसरा है करना, दो लफ्ज़ हो गया ना, यानी कि इस फ़ेल में दो लफ्ज़ है, दो लफ्ज़, दो लफ्ज़ों से बना हुआ ये एक फ़ेल है, तो इसको क्या कहेंगे? फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। गाली देना, इसमें दो लफ्ज़ है, गाली और देना, तो इसको क्या कहेंगे? फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। रिश्वत लेना, थप्पड़ मारना, ठीक है, तो इसमें क्या है? दो लफ्ज़ हैं, तो इस तरह के फ़ेल को आप लोगों को आंख बंद करके फ़ेल मुरक्कब टिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर लास्ट है फ़ेल मुस्बत। फ़ेल मुस्बत उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जिससे सिर्फ पता चल जाए कि हाँ काम हो गया है, उस तरह के फ़ेल को कहेंगे फ़ेल मुस्बत। जैसा कि मुंतज़िर पढ़ने चला गया, यानी कि काम हो गया, मतलब जिससे काम होना ज़ाहिर हो जाए कि हाँ काम हो गया है, मुंतज़िर पढ़ने चला गया, हामिद बाज़ार से सब्जी लाने चला गया, ठीक है। तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे? फ़ेल मुस्बत, जिससे काम का होना पता चले। तो फाइनली यहाँ पर हम लोग फ़ेल के कुछ अलग अलग टाइप को समझ लिए और Zamana के लिहाज से ये जो तीन फ़ेल के टाइप होते हैं इसको भी हम लोग समझ लिए। इसके अलावा भी फ़ेल के कुछ और इम्पॉर्टेंट टाइप है जो कि हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। फ़ेल माजी की जो है ना ये अलग अलग किस्में हैं, छः किस्में हैं, वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में भी बताऊँगी। और फ़ेल के कुछ और बचे कुचे जो टाइप है उसको भी मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगी, जिससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछने का तरीका तो वही रहता है, जैसे कि कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा और कहेगा कि बताइए ये फ़ेल का कौन सा किस्म है, या फिर जैसे कि मान लीजिए एक उठा लिया ये सेंटेंस कि तुम मत जाओ, कौन सा फ़ेल है, नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, फ़ेल ऑप्शन ए में रहेगा फ़ेल अमर, बी में रहेगा फ़ेल नहीं, सी में दे देगा फ़ेल मुरक्कब और डी में दे देगा फ़ेल मनफी। तो आप लोग को बताना होगा कि तुम मत जाओ ये कौन सा फ़ेल है, तो डायरेक्ट दिख जा रहा है कि इसमें काम को ना करने का ऑर्डर दिया जा रहा है, यानी कि फ़ेल नहीं हो जाएगा। तो बस आप लोगों को ये टॉपिक समझ लेना है, बाकी तो क्वेश्चन आप लोग खुद से बना लेंगे और बिल्कुल भी आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। अभी आप लोग आराम से टॉपिक को पढ़िए, कंप्लीट कीजिए, लास्ट में आप लोगों को Urdu Grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिया जाएगा, ताकि जो आप लोग पढ़े रहेंगे ना इसका प्रैक्टिस हो जाए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मतलब किस किस टॉपिक से किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है ये आप लोग के माइंड में फिट हो जाए। लास्ट में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा दिया जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाया गया है वो समझ में आया है। और आज के इस वीडियो में हर एक टॉपिक को जो है ना, जैसे कि मान लीजिए Zamana हो गया, Fel हो गया, और Fel की कुछ किस्मों को हम लोग समझ लिए, लेकिन इसके अलावा जो Fel के कुछ और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है उसको हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में जो समझेंगे वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। मतलब ये पहला वीडियो और इसका आगे आगे आने वाला नेक्स्ट वीडियो, ये दोनों वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप के इस वीडियो को अगर आप लोग पूरा देखे हैं तो इसका नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये दोनों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए इस वजह से आज मैं इतना ही आप लोगों को कंप्लीट कराई Fel के टाइप। अब बचा कुछ हम लोग आगे अगले वीडियो में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है उसमें हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से खुशी खुशी ले लीजिए स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। चैनल पर नए नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बहुत जल्द। इसका नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाएगा, आप लोग बिल्कुल भी घबराएं नहीं, बस आप लोग वेट करें। और जैसा कि मैं आप लोगों को पहले भी बताई हूँ कि हमारी एंट्री भले ही यूट्यूब पे थोड़ी लेट होती है लेकिन सबसे ग्रेट होती है, कंटेंट एकदम ज़बरदस्त होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा लेट हो जाए तो आप लोग घबराएं नहीं, थोड़ा सा इंतज़ार कर ले, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए ही यहाँ पर काम होता है। अगर एक दो दिन वीडियो एब्सेंट हो गया तो समझिए कि आप सभी लोगों के लिए ही यहाँ पर वर्क किया जा रहा है। हम और हमारी पूरी टीम जो है ना आप सभी लोगों के लिए ही लगे हैं। आप लोगों का सिलेबस समय से पहले कंप्लीट होगा और एकदम धुआंधार आप लोगों की तैयारी कराई जाएगी। कभी भी आप लोगों को, अगर आप Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से तैयारी कर रहे हैं ना, तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, एकदम टेंशन फ्री होकर हंसते मुस्कुराते हुए तैयारी करना है और आप अपना एग्ज़ाम जो है ना क्रैक करेंगे, टॉप ऑफ द बेस्ट आएंगे, ठीक है। तो बस आप लोग ईमानदारी के साथ, हंसी खुशी के साथ जो है ना मेहनत करते रहिए और रिज़ल्ट का, जब आप लोग मेहनत करेंगे तो रिज़ल्ट तो ऑब्वियसली बात है कि एकदम ज़बरदस्त आप लोगों का आने वाला है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।